ठीक है दोस्तों, तो ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the current gain of common ammeter configuration. Common ammeter configuration में उसका जो करंट गेन होता है वो क्या होता है। चूँकि current gain common ammeter configuration का होता है, इसको हम लोग बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। बीटा बराबर हम लोगों का होता है, चूँकि कॉमन अमीटर कॉन्फ़िगरेशन है तो चूँकि ये होता है आउटपुट बटे इनपुट, तो इसकी आउटपुट करंट होती है आईसी अपॉन इनपुट होता है आईबी, क्योंकि इसमें अमीटर होता है वो कॉमन होता है, तो इसका जो करंट गेन होता है वो बीटा बराबर होता है आईसी अपॉन आईबी। इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, इफ अल्फा डीसी बराबर zero point nine five then beta DC is, beta का मान पूछा है। चूँकि अल्फ़ा और बीटा में जो रिलेशन होता है वो हम लोग जानते हैं, चूँकि अल्फ़ा और बीटा में रिलेशन होता है तो बीटा बराबर होता है हम लोगों का, बीटा बराबर होता है अल्फ़ा अपॉन वन माइनस के अल्फ़ा। ठीक है दोस्तों, बीटा बराबर अल्फ़ा अपॉन वन माइनस के अल्फ़ा, अल्फ़ा का मान दिया हुआ है, अल्फ़ा का मान है zero point nine five by one minus zero point nine five. ठीक है दोस्तों, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो zero point nine five by one में से जीरो पॉइंट नाइन फाइव जाएगा तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव बचेगा। ठीक है दोस्तों, ऊपर दो अंक बाद दशमलव है, नीचे दो अंक बाद दशमलव है, तो दशमलव से दशमलव कट जाएगा एंड पाँच से नाइन नाइन्टी फाइव कटेगा तो कितनी बार कट जाएगा, नाइनटीन बार। ठीक है, उन्नीस बार, तो बीटा का मान आ जाएगा उन्नीस, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी बराबर बी उन्नीस। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है in a transistor if input junction is forward bias and output junction is reverse bias the then the region of operation is. ठीक है दोस्तों, तो जब ट्रांजिस्टर का इनपुट जंक्शन वो फॉरवर्ड बायस में होता है and output junction reverse bias में होता है, तब जो रीजन ऑपरेट होता है वो होता है एक्टिव रीजन। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक। और जब जब दोनों input and for input and output जब दोनों फॉरवर्ड सैचुरेशन में होते हैं, फॉरवर्ड कंडीशन में होते हैं, तब जो ऑपरेशन रीजन होता है वो सैचुरेशन रीजन हो जा सैचुरेशन कंडीशन में हो जाता है ऑपरेशन। एंड जब दोनों इनपुट एंड आउटपुट ट्रांजिस्टर के जो input junction and output junction जो अगर दोनों रिवर्स बायस में होते हैं तब रीजन ऑपरेशन उसका कट ऑफ रीजन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, लेकिन जब input forward bias and output reverse bias होता है तब हमारा region of operation active region होता है।
ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन बोल रहा है the point where DC load line and forward characteristics intersect is. जब DC line and forward characteristics line, जैसे कि जब DC line DC line and forward characteristics line जब एक दूसरे को इंटरेक्ट कर इंटरसेक्ट करती हैं, उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? उस पॉइंट को हम लोग क्यू पॉइंट बोलते हैं। क्यू पॉइंट या क्यूसेंट पॉइंट उसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्यूसेंट पॉइंट बोलते हैं दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन ये वैल्यू दी हुई है। अगला क्वेश्चन दिया है zero point six three six I max is value of sine wave. चूँकि ये जो zero point six three six I max है वो किसका माध्य है, किसका मूल है, मतलब किसकी वैल्यू है। तो दोस्तों चूँकि जो zero point six three six I max होती है ये हम लोगों की एवरेज वैल्यू होती है, एवरेज वैल्यू या मीन वैल्यू। जो एवरेज बराबर I average या I mean, I average या I mean बराबर होता है zero point six three six I max. ठीक है दोस्तों, ये एवरेज वैल्यू या मीन वैल्यू होती है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है what is the mean value for half wave rectified sine wave. जो हाफ वेव रेक्टिफायर है, अर्ध तरंग दृष्टिकारी ज्या तरंग का माध्य मूल्य क्या होगा? Half wave half wave rectifier का मीन वैल्यू मतलब एवरेज वैल्यू होती है, हाफ वेव रेक्टिफायर का एवरेज वैल्यू होती है I average बराबर होता है I am by pi. तो I am by pi को हम लोग जब निकाल मान निकालते हैं तो उसका मान आता है zero point three one eight I M. ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अगला क्वेश्चन बोल रहा है what is the peak factor value for full wave rectifier sine wave. Full wave rectifier sine wave का जो पीक फैक्टर होता है, चूँकि पीक फैक्टर बराबर होता है, चूँकि पीक फैक्टर बराबर पीक फैक्टर बराबर होता है पीक वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू बटे आरएमएस वैल्यू, तो पीक फैक्टर का मान निकल के आता है हम लोगों का एक दशमलव चार एक चार, तो ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, पीक फैक्टर का मान होता है एक दशमलव चार एक चार full wave sine wave rectifier के लिए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन क्या होता है?
अगला क्वेश्चन है what is the form factor value for rectangular wave. चूँकि आयताकार वेव के लिए उसका फॉर्म फैक्टर की वैल्यू क्या होती है। चूँकि रेक्टेंगुलर वेव का जो maximum value and average value होती है उन दोनों का मान समान होता है, और चूँकि फॉर्म फैक्टर होता है, फॉर्म फैक्टर होता है, फॉर्म फैक्टर होता है R M S, R M S बटे एवरेज, आर एम एस वैल्यू बटे एवरेज वैल्यू। चूँकि R M S value and average value दोनों का मान समान होता है तो फॉर्म फैक्टर का मान हम लोगों का हो जाएगा एक। तो जो रेक्टेंगुलर वेव होती है उसका फॉर्म फैक्टर का मान होता है एक, तो ऑप्शन नंबर इसका हो गया सी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है what is the mean value of triangular wave. जो ट्रायंगुलर वेव होती है उसका मीन वैल्यू मतलब एवरेज वैल्यू क्या होती है। जो एवरेज वैल्यू होती है ट्रायंगुलर वेव की एवरेज वैल्यू होती है I average I M by two. तो आई एवरेज हो जाएगी क्या, zero point five I M. ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the expected value of voltage across a resistor is 80 volt. एक रजिस्टर है उसके अक्रॉस वोल्टेज 80 वोल्ट है। However the measurement give gives a value of 79.08 volt. The percentage error is, मतलब मापने पर हम लोगों को वैल्यू 79.08 वोल्ट मिल रहा है, तो इसके अक्रॉस परसेंटेज एरर कितना है। तो परसेंटेज एरर बराबर हम लोग निकालेंगे, परसेंटेज एरर बराबर हो जाएगा रेजिस्टेंस में परसेंटेज एरर बराबर निकालेंगे हो जाएगा कि true value minus measured value, true value minus measured value upon true value. तो इसको हम लोग एन इंटू के परसेंटेज में निकालना है तो इंटू के हंड्रेड कर देंगे। तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसका मान आ जाएगा one point one five percent. ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि a Maxwell bridge is use to measure an inductive impedance, the bridge constant at balance. अगर मैक्सवेल ब्रिज का उपयोग करके प्रतिबाधा को मापने के लिए किया जाता है, अगर ब्रिज संतुलित है तब सी वन बराबर zero point zero one microfarad and R one बराबर सात चार सौ सत्तर किलोम, आर टू बराबर फाइव किलोम एंड आर थ्री बराबर सौ kilo ohm. Then the value of R X. चूँकि जो एक और आर एक्स जुड़ा हुआ है उसका रेजिस्टेंस का मान निकालना है। चूँकि जब ब्रिज अगर ब्रिज अगर संतुलित है तो हम लोग उसमें एक इक्वेशन बनती है, तो उस इक्वेशन को हम लोग लिख लेते हैं। तो उसमें क्या होता है, जब इक्वलिटी करते हैं तो उसमें एक इमेजिनरी पार्ट होता है एंड एक रियल पार्ट होता है। जो इमेजिनरी पार्ट होता है वो J omega L one and C का गुणज में होता है, तो वो इमेजिनरी हो जाता है। And R one, R four, R three, R X इसके पॉइंट में एक रियल पार्ट बनता है, उसको हम लोग दोनों पार्ट रियल और इमेजिनरी को अलग-अलग कर लेते हैं और बराबर कर देते हैं जब संतुलित ब्रिज होता है। तो इसमें हम लोग, इसमें हमें आर एक्स का मान निकालना है, तो चूँकि उसमें होता है, जैसे मान लिया आर एक्स लगा हुआ है तो R one into unknown resistance R X बराबर हो जाता है R two into R three. तो यहाँ से हम लोग आर एक्स बराबर निकाल लेंगे, चूँकि R two and R three का मान दिया है फाइव किलो ओम इंटू के hundred kilo ohm upon R one का मान दिया है चार सौ सत्तर किलो ओम। तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसका मान हम लोगों का आ जाएगा one point zero six kilo ohm, उसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, thermocouple transducer is use to convert. जो थर्मोकपल थर्मोकपल ट्रांसड्यूसर होता है, नाम से ही पता चल रहा है थर्मोकपल, मतलब यहाँ पे टेम्परेचर का ही कोई रोल होता होगा इंपॉर्टेंट। तो जो थर्मोकपल ट्रांसड्यूसर होता है वो हमारा टेम्परेचर को करंट में कन्वर्ट करता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number three, temperature to current convert. ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों है, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है L V D T stand for, कि एल वी डी टी का पूरा नाम क्या है। तो एल वी डी टी का पूरा नाम होता है लीनियर वेरिएबल डिफरेंशियल ट्रांसड्यूसर। और दोस्तों कहीं कहीं इसका ऑप्शन हो जाएगा एक, चूँकि कहीं कहीं इसको ट्रांसड्यूसर की जगह ट्रांसफार्मर भी लिख देते हैं, लेकिन अभी ऑप्शन में हम लोगों को देखिए कहीं भी ट्रांसफार्मर नहीं दिया है, लेकिन कहीं कहीं लिखा दे देते हैं ऑप्शंस में कि लीनियर वेरिएबल डिफरेंशियल ट्रांसफार्मर। चूँकि ट्रांसड्यूसर होता है, ट्रांसड्यूसर लगाएंगे, लेकिन कहीं कहीं ये याद रखना कि ट्रांसफार्मर भी लिख के दे देता है कि लीनियर वेरिएबल डिफरेंशियल ट्रांसफार्मर। इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा एक, लीनियर वेरिएबल डिफरेंशियल ट्रांसड्यूसर। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है the SI unit candela is use to measure. चूँकि जो कैंडला होती है वो एसआई यूनिट किसकी होती है, वो एसआई यूनिट होती है ल्यूमिनस इंटेंसिटी, दीप्त तीव्रता या ज्योति तीव्रता। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि pH varies with a scale of, चूँकि जो पीएच का मान होता है वो किस स्तर पर बदलता रहता है। चूँकि पीएच का मान होता है zero to fourteen, zero to fourteen बदलता रहता है पीएच पीएच का मान जो जीरो से चौदह के बीच में वेरी करता रहता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा अगला क्वेश्चन पूछ रहा है in transformer which of the following does not change. एक ट्रांसफार्मर निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तित नहीं करता? चूँकि वोल्टेज को परिवर्तित करता है, करंट को परिवर्तित करता है एंड पावर को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करता है एंड फ्रिक्वेंसी जो है फ्रिक्वेंसी को नहीं बदलता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, a transformer on no load has an induced EMF of 230 volt RMS value, draw a current of 2 ampere RMS and having angle between then them is 60 degree, then the value of core loss. चूँकि जब ट्रांसफार्मर नो लोड में है तो नो लोड कंडीशन में ट्रांसफार्मर की को, कोर लॉस क्या होती है? चूँकि कोर लॉस होता है, कोर लॉस बराबर होता है हम लोगों का, कोर लॉस बराबर होता है ट्रांसफार्मर नो लोड कंडीशन में no load voltage and no load current and cos 60 degree. चूँकि थीटा का मान दिया है, एंगल बिटवीन थीटा का मान दिया है 60 डिग्री, तो यहाँ से we not का मान हम लोग रख देंगे 230 वोल्ट एंड I not का मान है 2 एम्पियर एंड कॉस 60 का मान होता है एक बटे दो, तो दो से दो कट जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 230 वाट। जो हम लोगों का कोर लॉस होगा उस वो आ जाएगा 230 वाट, ऑप्शन नंबर सी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the EMF equation of transformer. Transformer की ईएमएफ इक्वेशन क्या होती है? ट्रांसफार्मर की ईएमएफ इक्वेशन होती है E one upon E two बराबर N one upon N two बराबर I two upon I one. ठीक है दोस्तों, ये होता है रिलेशन। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि इसमें कौन सा इसको पूरा कर रहा है। एन वन अगर इसको हम लोग गुणा कर देंगे एक दूसरे से तो ई वन एन टू बराबर एन वन ई टू, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा एक। ये पहला ही वाला इसको पूरा कर रहा है, एन वन ई टू बराबर ई वन एन टू। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है if the slip of an induction motor is hundred percent then what will its speed be. चूँकि जब स्पीड इसकी, जब स्लिप का मान अगर हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, इसका मतलब क्या है कि जो रोटर की स्पीड है, चूँकि हम लोग एज स्लिप बराबर जानते हैं, स्लिप बराबर होता है N S minus N upon N S. चूँकि स्लिप का मान है हंड्रेड परसेंट, चूँकि हंड्रेड परसेंट इसका मतलब क्या है कि एस का मान हंड्रेड परसेंट कब हो जाएगा, जब रोटर की स्पीड जीरो हो जाएगी। चूँकि N S minus zero upon N S, तो एन एस एन एस कट जाएगा, तो एस का मान स्लिप का मान वन, मतलब हंड्रेड परसेंट स्लिप आ जाएगी। इसका मतलब क्या है कि रोटर रुका हुआ है। तो then will be, then will it's the speed be, induction motor की स्पीड जो हो जाएगी वो हो जाएगी जीरो। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि in which motor stator and rotor fields rotate simultaneously, मतलब एक साथ साथ, मतलब कौन सी, वो कौन सी मोटर है जिसका स्टेटर एंड रोटर फील्ड दोनों एक साथ घूमते हैं। तो ऐसी हम लोगों की जो मोटर होती है वो होती है सिंक्रोनस मोटर, जो सिंक्रोनस स्पीड पे चलती है। उसका जो स्टेटर की फील्ड है रोटर फील्ड है दोनों एक साथ घूमती हैं। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि four six pole DC armature with fourteen slot having two coil side per slot, then the coil span value is. ठीक है दोस्तों, अगला question, four six pole DC armature with fourteen slot having two coil sides per slot, then the coil span value is. चूँकि कॉइल स्पान बराबर होता है हम लोगों के दोस्तों, कॉइल स्पान बराबर होता है, कॉइल स्पान बराबर होता है स्लॉट पर पोल, स्लॉट पर पोल। तो यहाँ पे स्लॉट है फोर्टीन एंड पोल है सिक्स, तो कॉइल स्पैन हो जाएगा, कॉइल स्पैन हो जाएगा फोर्टीन बाई सिक्स। तो इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा टू पॉइंट थ्री समथिंग। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी टू पॉइंट थ्री। ठीक दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन है कि as there is no on conductors therefore entire cross section of conductor is usefully utilize in DC transmission. चूँकि चालकों पर कोई प्रभाव नहीं होता है, क्या नहीं होता है, इसलिए चालक का पूरा अनुप्रस्थ परिच्छेद डीसी संचरण में उपयोगी रूप से इस्तेमाल किया जाता है। जब किसी कंडक्टर पर अगर उसकी स्किन के ऊपर से मैक्सिमम करंट फ्लो नहीं होती है, जब स्किन इफेक्ट नहीं होता, जब मैक्सिमम करंट अगर ऊपर से फ्लो होती है तो स्किन इफेक्ट होने लगता है, तो वो इफेक्ट जब नहीं होता है तब जो करंट का मान होता है पूरा इंटायर अनुप्रस्थ क्षेत्रफल से ही फ्लो होता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए की, मतलब स्किन इफेक्ट नहीं होगा, इसलिए चालक का पूरा अनुप्रस्थ परिच्छेद उसमें करंट फ्लो होती है। ठीक है, इसलिए डीसी संचरण उपयोगी रूप से इस्तेमाल किया जाता है, डीसी में स्किन इफेक्ट नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, कंडक्टर पे। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगला क्वेश्चन है economic size of conductor is decided by, चालक का आर्थिक आकार किसके अनुसार तय किया जाता है? तो ये केल्विन्स ने एक लॉ दिया था, उसके अनुसार कंडक्टर का इकोनॉमिक साइज डिसाइड किया जाता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number B, Kelvin's law. ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, ये याद करने वाला है, रटने वाला क्वेश्चन है कि A C S R is commonly used conducting material in the A C A C S R stands for. मतलब इसका क्या मतलब है ए सी आर का? ए सी आर का मतलब होता है एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स्ड। ठीक है दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, suspension type insulator are used for. चूँकि सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर हैं वो हाई वोल्टेज लाइन के लिए यूज किए जाते हैं। सस्पेंशन टाइप टू प्रकार के होते हैं, disc type and disc type, disc type कोई suspension type, disc type and suspension type जो होते हैं वो वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली टू टाइप के होते हैं, तो जो हाई वोल्टेज लाइन के लिए यूज किए जाते हैं। तो दरअसल अब इसमें जो दिया है वोल्टेज हायर देन तैंतीस किलो वोल्ट, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the tendency of alternating current to conduct concentrate near the surface of the conductor is known as. प्रत्यावर्ती धारा द्वारा चालक की सतह के समीप केंद्रित होने की प्रवृत्ति को क्या कहा जाता है? क्योंकि जब एसी एसी कंडक्टर की फ्लो होती है तो उसके सतह के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम जब सरफेस पे करंट फ्लो होने लगती है तो उसको हम लोग बोलते हैं स्किन इफेक्ट। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, स्किन इफेक्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है the phenomenon of violet glow, hissing noise and production of ozone gas in an overhead transmission line is known as. क्योंकि जो ओवरहेड लाइनें होती हैं उनमें बैगनी कलर का जो ग्लो होता है and hissing noise and ozone gas का आ, उत्पादन जो होता है वो किसके रूप में जाना जाता है? तो जब हम लोगों की कोरोना होती है, कोरोना कोरोना में ये सारी कंडीशंस होती हैं कि एक नीला नीला प्रकाश होता है एंड साउंड हिसिंग साउंड आता है, नॉइस आती है एंड ओजोन गैस का ओजोन गैस उत्पन्न होती है, तो वो हम लोगों की कहलाती है कोरोना। ठीक है दोस्तों, ऐसा कोरोना में होता है जब कोरोना इफेक्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है कि the rate of energy radiation in the form of light waves is known as. चूँकि जो energy radiation in the form है, प्रकाश तरंगों के रूप रूप में ऊर्जा विकिरणों की दर को हम लोग किस रूप में जाना जाता है, वो हम लोगों की होती है ल्यूमिनस फ्लक्स। ठीक है, उसको हम लोग ल्यूमिनस फ्लक्स बोलते हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या है कि ल्यूमन कैन कैलकुलेट एज, जो ल्यूमन होता है उसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं candle power into solid angle. Solid angle के हिसाब से कैंडल पावर ल्यूमिनस के ल्यूमेंस का हम लोग कैलकुलेशन करते हैं, ल्यूमेन की गणना करते हैं कैंडल पावर इंटू सॉलिड। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। ठीक है दोस्तों, हमारा वीडियो आप लोगों को अगर पसंद आता है तो हमारे चैनल PKR Electrical Engineering को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करें एंड लाइक करें। धन्यवाद।